So hello everyone, welcome to another video. दोस्तों आज के इस वीडियो में Static GK की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए टॉपिक नंबर थर्टीन करने वाला हूं। इससे पहले मैंने ट्वेल्व चैप्टर्स को Static GK को एमसीक्यू के रूप में ऑलरेडी कवर कर चुका हूं। इस थर्टीन चैप्टर्स में मैं करने वाला हूं हिस्टोरिकल प्लेसेस और जितने भी टूरिज्म प्लेसेस हैं उनसे बनने वाले सारे इंपॉर्टेंट सवालों को। आपको पता है कि ये टॉपिक काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड कर रहा है, पिछले दो तीन सालों से काफ़ी एग्ज़ाम में इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे ही जा रहे हैं। तो मैं टोटल थर्टी फाइव ऐसे क्वेश्चंस कवर करने वाला हूं इस वीडियो में, जो कि काफ़ी बार रिपीट हो रहे हैं। ठीक है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा और इसे आप रिवीजन के तौर पे या प्रैक्टिस के तौर पर ज़रूर ले सकते हैं। और वीडियो के अंत में बताइएगा कि आपने थर्टी फाइव में से कितना स्कोर किया है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य में पंबन द्वीप नामक प्रसिद्ध पर्यटन स्थल है? तो पंबन द्वीप नामक जो प्रसिद्ध पर्यटन स्थल है वह है दोस्तों तमिलनाडु में। तमिलनाडु में देखने को मिलता है हमें पंबन द्वीप। ओके, याद रखना, पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर टू है कि गुजरात के निम्नलिखित में से किस जिले में स्टेच्यू ऑफ यूनिटी स्थित है? शायद ही ऐसा कोई पर्सन होगा जिसे ये ना पता हो। तो स्टेच्यू ऑफ यूनिटी जो है दोस्तों यह है नर्मदा जिले में। कहाँ पर? नर्मदा जिले में। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन कि वेलांकन्नी तमिलनाडु के जिले में स्थित एक तीर्थ यात्रा का केंद्र है। तो किस जिले में स्थित है वेलांकन्नी? तो इसका करेक्ट आंसर होगा नागपट्टिनम। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। देख सकते हो एसएससी सीपीओ के एग्जाम में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पंजशीर घाटी कहाँ स्थित है? जो पंजशीर घाटी है दोस्तों ये स्थित है अफगानिस्तान में। कहाँ पर? अफगानिस्तान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारा कि विवेकानंद रॉक मेमोरियल भारत के किस राज्य में स्थित है? तो विवेकानंद जो रॉक मेमोरियल स्थित है ये स्थित है तमिलनाडु में। पूछा जाता है, काफ़ी एग्जाम में ये रिपीट हुआ है दोस्तों, तो इम्पोर्टेंट रहेगा, याद रखना। जो विवेकानंद रॉक मेमोरियल है ये तमिलनाडु में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वास्तुकला के बेहतरीन उदाहरणों में से एक आमेर का किला है जो किस राज्य में स्थित है? तो जो आमेर का किला है ना ये है राजस्थान में। कहाँ पर? राजस्थान में।
नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन कि चेल हिल स्टेशन कहाँ स्थित है। जो चेल हिल स्टेशन है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये याद रखना, चेल हिल स्टेशन जो है ये हिमाचल प्रदेश में देखने को मिलता है, इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन उत्तर भारत में चार धाम यात्रा का हिस्सा नहीं है? पढ़िए चार ऑप्शन और बताइए कि कौन सा चार धाम का हिस्सा नहीं है। बद्रीनाथ, गंगोत्री, केदारनाथ और यमुनोत्री, ये चार है चार धाम। लेकिन वैष्णो देवी जो है ये हमारा चार धाम यात्रा में शामिल नहीं है, तो हमारा ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन के माथेरान का हिल स्टेशन कहाँ स्थित है? जो माथेरान का हिल स्टेशन है वह कहाँ स्थित है? तो यह महाराष्ट्र में स्थित है। कहाँ पर? महाराष्ट्र में। तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पारो शहर कहाँ का एक प्रसिद्ध पर्यटन स्थल है? पारो शहर कहाँ का एक प्रसिद्ध पर्यटन स्थल है? तो यह स्थल है भूटान का। कहाँ का? भूटान। तो हमारा ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा पर्यटक आकर्षण स्थल हरियाणा राज्य में स्थित नहीं है? तो चार ऑप्शन में से बताना है कि कौन सा पर्यटन स्थल हरियाणा राज्य में स्थित नहीं है। तो नालंदा इसका सही आंसर होगा, क्योंकि नालंदा है बिहार में। बाकी सूरजकुंड, पानीपत और कुरुक्षेत्र ये आपको हरियाणा राज्य में देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन कहाँ मिलेगा? तो भारत का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन जो देखने को मिलेगा यह मिलेगा श्रीनगर में। कहाँ पर? श्रीनगर में। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि मेरीना बीच कहाँ स्थित है? मेरीना बीच कहाँ स्थित है? तो यह स्थित है दोस्तों चेन्नई में। कहाँ पर? चेन्नई में स्थित है मेरीना बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दरिंगबाड़ी हिल स्टेशन किस राज्य में स्थित है? जो दरिंगबाड़ी हिल स्टेशन है यह स्थित है दोस्तों उड़ीसा राज्य में। इसे भी याद रखना, पूछा जाता है एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कि भारत में सबसे बड़ा गुंबद, गोल गुंबद किस राज्य में स्थित है? तो भारत में सबसे बड़ा गोल गुंबद जो स्थित है यह स्थित है कर्नाटक में। नेक्स्ट है कि फतेहपुर सीकरी किस राज्य में स्थित है? वेरी इंपॉर्टेंट सवाल, स्टार लगा लीजिए, काफ़ी एग्जाम में ये पूछा जाता है, फतेहपुर सीकरी कहाँ स्थित है? तो ये तो I think पता होगा काफ़ी लोगों को, उत्तर प्रदेश में स्थित है फतेहपुर सीकरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गारो हिल्स कहाँ स्थित है? तो गारो हिल्स जो स्थित है ये स्थित है मेघालय राज्य में। कहाँ पर? मेघालय राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है एट्टीन नंबर क्वेश्चन हमारा कि मानव सभ्यता के विकास को विकास की कहानी दर्शाने वाले देश का सबसे बड़ा संग्रहालय इंदिरा गांधी मानव संग्रहालय कहाँ स्थित है? तो इंदिरा गांधी मानव संग्रहालय जो स्थित है ये स्थित है भोपाल में। कहाँ पर? भोपाल में। तो हमारा ऑप्शन नंबर है इसका करेक्ट आंसर होगा। ईसाई धर्म में सबसे प्रसिद्ध चर्चों में से एक सेंट पीटर्स बेसिलिका किस शहर में स्थित है? तो सेंट पीटर्स जो बेसिलिका स्थित है यह स्थित है दोस्तों वेटिकन सिटी में। कहाँ पर? वेटिकन सिटी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि रेड स्क्वायर कहाँ स्थित है? रेड स्क्वायर, तो रेड स्क्वायर देखने को मिलता है दोस्तों अपने को मास्को में। कहाँ पर देखने को मिलता है? मास्को में। नेक्स्ट है कि माउंट एवरेस्ट स्थित है। जो माउंट एवरेस्ट स्थित है ये तो I think सभी लोगों को पता होगा, नेपाल में इम्पोर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एफिल टावर स्थित है। जो एफिल टावर है यह स्थित है पेरिस में। कहाँ पर? पेरिस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है एलिजी एलेसी पैलेस कहाँ स्थित है? आपसे पूछा है एलेसी पैलेस कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है फ्रांस में। कहाँ पर? फ्रांस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पीसा की मीनार किस देश में अवस्थित है? पीसा की मीनार किस देश में अवस्थित है? तो यह अवस्थित है इटली में। कहाँ पर? इटली इसका करेक्ट आंसर होगा। जो पीसा की मीनार है इटली में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नंदी हिल्स किस शहर के निकट निकट स्थित है? तो जो नंदी हिल्स है किस शहर के निकट में स्थित है? तो मैसूर शहर के पास में स्थित है। कौन? नंदी हिल्स। अगला सवाल, निम्नलिखित में से किसे पर्वतीय पर्यटन स्थलों की राजकुमारी के रूप में जाना जाता है? पर्वतीय पर्यटन स्थलों की राजकुमारी के रूप में तो ये जाना जाता है कोडाईकनाल को। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा, कोडाईकनाल। नेक्स्ट है ट्वेंटी सेवन नंबर सवाल कि भारत के निम्नलिखित में से कौन से शहर में प्रसिद्ध स्वामीनारायण अक्षरधाम मंदिर स्थित है? तो किस शहर में प्रसिद्ध स्वामीनारायण अक्षरधाम मंदिर स्थित है? तो दिल्ली गए हो, वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ये स्वामीनारायण अक्षरधाम मंदिर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी एट नंबर सवाल कि गंगा सागर मेला किस राज्य में आयोजित किया जाता है? गंगा सागर मेला किस राज्य में आयोजित किया जाता है? तो ये किया जाता है पश्चिम बंगाल में। कहाँ पर? पश्चिम बंगाल। तो हमारा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है कि राजस्थान का पंजाब पंजाब कहलाने वाली जगह राजस्थान के किस जिले में है? राजस्थान का पंजाब कहलाने वाली जगह राजस्थान के किस जिले में है? तो यह है दोस्तों जालोर जिले में। कहाँ पर? जालोर जिले में। तो हमारा ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है कि राजस्थान में डेजर्ट फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है? इम्पोर्टेंट सवाल रहेगा आपके एग्जाम के लिए। तो जो डेजर्ट डेजर्ट फेस्टिवल है या मरु महोत्सव के नाम से भी जाना जाता है, ये देखने को मिलता है जैसलमेर में। कहाँ पर? जैसलमेर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश में पाताल पानी किस जिले में स्थित है? तो मध्य प्रदेश में जो पाताल पानी है यह देखने को मिलेगा आपको इंदौर शहर में। कहाँ पर? इंदौर शहर के निकट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं थर्टी टू नंबर सवाल कि निम्नलिखित में से किसे पहले द लेडी विलिंगटन पार्क के रूप में जाना जाता है? द लेडी विलिंगटन पार्क के रूप में जाना जाता है किसे? तो लोधी गार्डन्स को, लोधी गार्डन्स को जाना जाता है the lady Willing park Willingdon park park के नाम से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फोर्ट विलियम कहाँ स्थित है? इम्पोर्टेंट और काफ़ी बार रिपीट होने वाला सवाल। तो फोर्ट विलियम स्थित है कोलकाता में। कोलकाता में स्थापना हुई थी फोर्ट विलियम कॉलेज की। ओके, नेक्स्ट सवाल है थर्टी फोर नंबर सवाल कि निम्नलिखित में से किसे पर्वतीय स्थल के नाम पर्वतीय स्थल के नाम का अर्थ वज्रपात स्थल है? तो इसका जो सही आंसर होगा दार्जिलिंग, जिसे कि वज्रपात स्थल के नाम से भी जाना जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुजरी महल कहाँ स्थित है? इंपॉर्टेंट पूछा जाता है ये भी। तो जो गुजरी महल है दोस्तों ये स्थित है ग्वालियर में। कहाँ पर? ग्वालियर में। Next question thirty six number question है हमारा कि मानव सभ्यता के विकास की कहानी दर्शाने वाले देश का सबसे बड़ा संग्रहालय इंदिरा गांधी मानव संग्रहालय कहाँ स्थित है? तो इंदिरा गांधी मानव संग्रहालय जो स्थित है ये स्थित है भोपाल में। कहाँ पर? भोपाल। इसका करेक्ट आंसर होगा option number A. Next question है कि साइलेंट वैली शांत घाटी किस राज्य में स्थित है? साइलेंट वैली या शांत घाटी किस राज्य में स्थित है? तो ये स्थित है केरल राज्य में। कहाँ पर? केरल राज्य में। तो उम्मीद है सभी क्वेश्चन आपको अच्छे लगे होंगे। और दोस्तों बता दूं कि मैंने काफ़ी सारे टॉपिक को एमसीक्यू के रूप में कवर किया है। अगर उन वीडियोस को आप देखना चाहते हो तो प्लेलिस्ट में आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे चैप्टर वाइज, टॉपिक वाइज, तो उन्हें जाके ज़रूर देखेगा। और आप अगर रेगुलर रहते हो तो डेली बेसिस पर आपको वीडियोस देखने की मिलेगी और आप रिवीजन या प्रैक्टिस के तौर पे ज़रूर इन वीडियोस को देखिएगा। आपको जीके में काफ़ी हेल्प होगी और काफ़ी लेवल बूस्टअप होगा आपका जीके का। तो उम्मीद यही करूँगा कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करोगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, ऑल द बेस्ट।